गुड मॉनिंग दुस्तों तो कैसी है मेरी पहाड़ योट्यूब फैमली आज बढ़िया धूप आई हुई है और 400 अरब बरब का नजारा देखिए बरब पे धूप पढ़ी है तो बरब काफी चमकी ली नजारा रही है और काफी मस्त व्यूद देखने को मिल रहा भी देखिए पढ़िया धूप खिली है यह देखिए मस्त धूप आ रखिया और जंगल क्या लग रहे है उपर पेड़ क्या लग रहे है धूप में तो बरब क सब्सक्राइब कर दो दिन से उपर नहीं जा पाई यह भाई भी लगा हुआ है पुरा बरफ साप करने में हालत खराब हो चुके हम लोगों की बहुत पाला जमा देगी तो फाइनली दोस्तों हमने सीट कवर उसके उपर से निकाल लिया काफी मसरकत लगी और फाइनली हम कर देखते हैं गाड़ी हमारी स्टार्ड होती है नहीं होती है क्योंकि काफी ठंडा है दोस्तों फाइनली जैसी भी आपने अभी देखी जैसी भी भालूगार वाटरफॉल को साप अभी कर रही है गाड़ी में हुमारा चार्ज हो रहा है मस्ट गाड़ी श्टार्ट होगी है गाड़ी यहां के नहीं है तो मुझे जाना है दोस्तों मजेड तॉरक्त ночा आज कल में यहाँ पर मुक्तिसवर में आना चाहते हैं तो आप भालुगार वाटरफॉल रोड होते हुए आ सकते हैं क्योंकि यह रूट खुल जाएगा यहाँ पर ज्यादा बरब आपको देखने को नहीं मिलेगी अगल बगल पूरा आपको बरब देखने को मिलेगी बाकि रामगड रोड भी खुल जाएगा लेकिन उस पर पाला गिरता है तो उस पर थोड़ा रिस्क है तो अगर आप आना चाहते हैं बरब के आनन लेना चाहते हैं क्योंकि यहाँ पर जी साल आसार में आपको बरब गिरी हुए दोस्तों लगबग 10-15 दिन आपको रोड़नों के अगल बगल जंगल में पूरे रामगड रोड में मुक्तिसर रोड में आपको आराम से बरब देखने को मिल जाएगी तो चलता हूं मजेड़ साइट पे सामने मेरा गाउं और सबसे जो लास्ट पहाड़े दिख रही है आपको यह है ठकुड बाबा रामगड एरिया और प पूरे जंगलों को क्रोस करते हैं उपर चकुटा टॉब में जाना है और बरब धिरे धिरे पिगल दी अब गाड़ियां दिन में से साइट चलने लग जाएंगी क्योंकि जेसी बीने देखे रोड खाली कर दी है तो चलते हैं इस उपर जंगल में और फिर दिखाता हूं आ अटकी हुई है दोस्तों सुबे से ही धूप आगी थी लेकिन सुबे से काफी मुश्किल हुई है आज फौनों में चार्ज था नहीं बड़ी मुश्किल से गाड़े के पास में पहुंचे तो थोड़ा बहुत चार्ज किया है तो अभी चल रहा हूं दोस्तों फैनली रोड से काफी उपर आ चुका हूं महीं और जिस रास्ते से मैं जा रहा हूं मुझे इसका पता नहीं है और मैं भी पहले इस रास्ते से गभी गया नहीं हूं एक दम जंगलों से होते हुए जा रहा हूँ. चारों तरब देखें आपको सनो ही सनो देखने को मिलेगी. तो पहले हूँ आपको दिखाता हूँ. यहां से काफी संदार व्यू देखने को मिल रहा है. और मेरे पीछा जंगलों को देखें़ काफी बढ़िया है. इन में अभी भी पत्तियों पर इनके बर पटकी वही है तो एक बार दिखाता हूं मैं कहां से आ गया हूँ और यहां से शांदार व्यू दिखाता हूं आपको सामने मस्त जंगल और हर कहीं पर आपको देखने को मिलेगी और मैं आ चुका हूँ काफी नीचे से वहाँ पर आपको रोड नजर आ रही होगी वहाँ से इन जंगलों से होते हुए चरड़ाओं अभी उपर मजड़ा के लिए और जो यह रास्ता है मेरा भी नया एक्सपिरेंस है ले जाएगा मुझे उपर चकुटा गाओं पर आपको देखके क्या चमाक आ रही है मज़ा आ गया दोस्तों पहाड़ों में इस बार सुनों खॉल देखके दोस्तों फाइनली मैं चकुटा गाओं पर पर अभी बरफारी का नजारा देखिए उपर है चकुटा मंदीर वहाँ पर हमारी साइड चलती है और देखिए सभी जगा चारों तर पर और वहां से सांदार नजारे आपको दिखाऊंगा चल यहां अपने सफर पर और देखे बरब बारी का नजारा बेर से ही लेकिन बरफ गिरी और लोगों का मानना है कि लगबख 22 साल का इस बार टूड़ गया है और जहां देखो आपको बरफी बरफ जहां नीभी गिरत अपने पहाड बनाने में लगे हैं एक बार बरफ गिरती है तो इंजोईमेंट पूरा होना चीए तो काफी सांदार नजारा देखने को मिल रहा भी सभी जगे है तो दोस्तों निकलने यहां से मैं हूँ अभी गाओं पर चपुटा वाले सामने जो घर दिख रहा है आपको लबालब बरफ भरी हुई है यह देखिए यह देखिए एकडम कैसा रास्ता हो रहा है थोड़ी से सक्री जगह है इससे से चलते हुए हमने सामने जाने इन रास्तों में तो नॉर्मली चलने में भी दिक्कती होती है वैसे तो बबकितनी बरफ ही अभी बहुत रिस्क्य हो तो फिर भी पहुंच जाते हैं मजड़ा पे उपर रोड पे पहुंचने वाला हूं वहां से आपको नजारे दिखाऊंगा तो इस तरफ का में जो डाउन था हमने उतर लिया और अभी में पहुंच चुगा हूं एकडम नीचे रिवर के पास में पहुंचा हूं और देखि होगी दोस्तों तो फाइनल में पहुंच जाता हूं रोड पे चड़ाई चड़ने लगा हूं इस बार की जो बरबारी हुई है काफी अच्छी बरबारी हुई है हर चीज के लिए यहां पर काफी बढ़िया हो गया है जैसे हम हमारी फसलों को ले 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 या फिर हमारे भग इस जगए से मैं आचुका हूं काफी ऊपर से मा आचुका हूं तो रोड पे पहुंच जाता हूं फिर चलेंगे मगरा साइड पर तो फिर आफ से आगे बात करते हैं दोस्तों फाइनली पहुंच चुका हूं चोकुटा पर बड़ा मजचरा वाली रोड पे और सामने नजारा देखे जहां से मैं अभी आया उपर टॉप से नीचे गधिरे उत्रा गधिरे से फिर इतना चड़ाई चड़के फिर आ चुका हूं फाइनल यहां से डेड़ किलोमेटर और है तो पैदल मूव करते हैं यहां से तो मजड़ा बस पहुंचने वाला हूं आधा यहां में कहीं भी जमीन ले रखी है तो आपके एरिया में बढ़िया इस बार स्नोफॉल हुई है और जहां मैं अभी जा रहा हूं यह वनर भी सचनी मान रहे थे कि हमारी हाँ बरब गिरी हुई है तो इसी के लिए काफी मसरकत करने के बाद हम पहुंच जाता हूं मजड़ अपनी साइट पर देखिए साइट में बरब का नजारा कितनी बरब अटकी हुई है सामने हमारे रिटेनी वाल आपको दिख रही होगी डेले इस साइट से में आपको कंसक्सन के ब्लॉग दिखाता था आज देखिए इस साइट से आप बरब के नजारे और इस साइट से ध बढ़िया स्नौफॉल देखिए, खेतों में देखे हैं नीचे, इधर उधर देखिए बहतरीन नजारे, सामने के तरफ धानाचुली में देखिए क्या बढ़िया मस्ज स्नौफॉल हो रखाया, हैवि स्नौफॉल, क्या घर हैं, क्या पेड़ हैं, कुछ भी बता नहीं चल रह है देखिए बहतरीन नजारे हम लोगों का सारा पत्थर ढख चुका है और सामने रेटे निवाल के लिए तो काफी मस्त हो चुका है क्योंकि बढ़िया उसको नमी मिल जाएगी पानी की उसको भरपूर तराही है वो मिल जाएगी खुबसूरत नजारे देखे हैं इससे आगे तक परवड़ा में भी काफी सांदार बरभबारी हुई है इस बार जो नजारे इस बार पहाडों में बने हैं दोस्तों काफी समय बाद ऐसे नजारे देखने को मिल रहे हैं और काफी इंतजार था हम लोगों को भी तो थोड़ी झाल बहुत हैं से फिटे से लेते हैं अपने गहर के तरपको और मुझे जाना है जहां से मैं आया था सुबह गाड़ी से हमने चार्ज गया था दिपाब भाही वहीं कर रहा है तो वहीं चलते हैं काफी सांदार नजारे देखिए इस तरफ से भी यह है मजेडा परवडा रोड जहां पर मैं भी खड़ा हूं मजेडा परवडा रोड और यह मजेडा वाली हमारी साइड तो देखिए और बरबारी अगर देखनी हो तो धना चुली में देखिए काफी बड़े क्या बच्चे क्या बर्प में मज़ा आता ही इतना है कि सभी को अपनी और आकर्षित करती है बर्प काफी खुबसूरत महल बना हुआ है आज दूप आ रखिए और सामने का एरे देखिए चखुटा का एरिया काफी सांदार नजारे देखने को मिलते हैं तो मैं निक बड़ वाले रोड में थोड़ा बहुत रिस्क है लेकिन वालुगाड वाटफॉल रोड में कोई रिस्क नहीं है आराम से आ सकते हैं यहां पर आपको रोड़ों के किनारे और जंगलों पर आसानी से यहां पर बर्फ मिल जाएगी इतनी बरफ गिरी हुई है लगभग आद जरुदा सारी बरफ है और पेड़ों से लगभग गिर रही है फिर भी पेड़ों में थोड़ी बहुत अटकी हुई अभी भी तो चलता है दीपक भाई के पास और देखते हैं वहां का नजारा रोड में क्या हाल है अभी वालुगाड वाटफॉल रोड पे मैं पहुंच च रहे हैं बर्फ देखने के लिए लेकिन लगता है कि उपर को जा रही है नहीं जा रही है भी देखते हैं और आगे चलके पहुंच जाता हूं गाड़ी के पास में तो दोस्तों मैं पहुंच चुका हूं गाड़ी के पास में और दिपर भाई लगा है मां सामने में मस्त गा तो दोस्तो अभी हम यहाँ पर तक आप आप आए इससे उपर हमारी गाड़ी भी नी जा पारी है बरब कावी है उपर भी काफी गाड़ीया फशी है उपर को नी जा पारी है हम भी थोड़ा वेट करते हैं यहाँ पर और फॉन भी चार्ज लगाते हैं क्योंकि बैटरी है नी तो अभी बहुत है बरब विकलने में टाइम तो थोड़ा वेट कर लेते हैं और जैसे उपर को गाड़ा निकलती है और हम भी निकलेंगे दोस्तों यहाँ पर लग गया है जाम अभी और गाड़िया इससे उपर जा नहीं पा रहे है सबी को सुनो देखनी है और सबी को जल्दी है लोग भी काफी आ रहे हैं हम भी यहां से उपर जा नहीं सकते हैं गाड़ी हमने इहीं पर पार करते हैं तो चलते हैं पहले हैं यहीं से लंबी कतार सुरू होगी है देखिए इस सामने है भटेलिया मुक्तिसवर रोड और हम पहुंच चुब है अभी कस्यलेग में सामने मुक्तिसवर गाट कर रहा हूं यहां देखे बरब के नजारे लगबग यहां तीन फिट से ज्यादा बरब गिरी हुई थी और अब भी देखिए कितनी बरब बची हुई है जहां देखो जहां तक नजर जाएगी वहां तक बरब तो फैनली कस्यले मार्केट से निकलने लगे हैं घर की तरब को और नीची जो भलुगार वाटरफॉल रोड है लगबग लगबग खुल गी है यातायत इस पर चालू हो चुका है अगर आपको भी यहां पर आना है स्नुप का पैक है वहां तो मेहनों लग जाएगा बरफ फिगलने में किसी किसी जगे पैनली दोस्तों घर पर बहुच चुके हैं और मस्त लंज करके अभी घूम रहे हैं घर से उपर की तरब आया है जंगल की तरब और साथ में खा रहे हैं माल्टा माल्टा लाए हुए हैं दीपक घूम रहे हैं यहां पर मैं बरफ दिखाता हूं आपको के उपर मस्त जंगलों में देखे अभी एक फिट से ज्यादा बरफ अठकी भी है और पेड़ों से पेड़ों से तो सब गिर के नीची आ चुकी है जंगल पेड़ों से में बिलकुल बरफ मी हैं बाकी जमीन पे इध बात के शाड़े नौ बजने हैं और सभी लोग खाना खाके सो चुके हैं लाइट है नहीं दो ती दिन से आर लगबख तीस्ता दिन है और पता नहीं है कब तक लाइट आएगी तो हम भी सोते हैं अब बरफ अभी है ही और पाला गिर रहा है मौसम बिल्कुल अभी क्लीन है तो देखे कल सुबे बरफ पाला गिरा रहेगा और बरफ और हाड़ वे रहेगी तो कल के नजारे आपको दिखाता हूँ तो मिलते अपने कल के व्लोग में और दिन भर का व्लोग आपनों को कैसा लगा कमेंड में सियर करेगा तो मिलते अपने अगले व्लोग में तब तक क लेजे है